नमस्कार दोस्तों, Dark Stories में आप सभी का स्वागत है। आज की कहानी एक लड़के के एक छलावा भूत से हुए सामने के बारे में है। एक दिन उसका सामना एक छलावे से हो जाता है। यह कहानी तब की है जब मैं अपनी मौसी के घर छुट्टियाँ बिताने गया हुआ था। उस समय मेरी गर्मी की छुट्टियाँ चल रही थी। मेरे मौसा जी एक डॉक्टर हैं, तो उन्हें रहने के लिए एक क्वार्टर मिला हुआ था। वे उस क्वार्टर में दूसरे मंजिल पर रहते थे। उनके फ्लोर पर एक बालकनी थी, जिसके पीछे की ओर एक जंगल था और रात के समय उस जंगल से अजीबो-गरीब आवाज़ें सुनाई देती थीं। ऐसे ही एक दिन की बात है जब हम सभी खाना खाकर रात में बालकनी में बैठे बातें कर रहे थे कि तभी मेरी मौसी का लड़का हमसे कहने लगा कि किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो रात के समय इस जंगल के अंदर जाए। हम सभी हंसने लगे और उससे कहने लगे कि क्या फालतू की बात कर रहा है, भला कोई इस जंगल में इतनी रात में क्यों जाएगा, कहीं कोई जंगली जानवर मिल गया तो शामत पक्की है। वो बोला कि मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। मेरे स्कूल के दोस्त बताते हैं कि एक बार ऐसे ही एक लड़का उस जंगल में चला गया, फिर उसका अभी तक कुछ पता नहीं चला। गाँव के लोग बताते हैं कि उस लड़के को अपने पिता के जंगल में बुलाने की आवाज़ आई थी और वो उनकी आवाज़ के पीछे पीछे उस जंगल में चला गया और फिर कभी किसी ने उसे नहीं देखा। मैं हंसने लगा कि यह तो झूठी कहानी है, अगर वो लड़का लौटा ही नहीं होता तो लोगों को किसने बताया कि वह आवाज़ उसके पिता की थी। वह बोला, क्योंकि उसके पिता उसके थोड़ी ही दूरी पर थे और उन्होंने भी वही आवाज़ सुनी थी, मतलब उनको बुलाने की। उनकी ही आवाज़ में कोई उनके बेटे को अपनी ओर पुकार रहा था। जब वे दौड़कर वहां पहुंचे तो उन्होंने देखा वहां पर उनका बेटा नहीं था, इसीलिए कोई भी उस जंगल की ओर नहीं जाता। मैं अपने मौसेरे भाई की यह कहानी सुनकर हंसने लगा कि वाह क्या बात है, जंगल का भूत जो लोगों को गायब कर दे। फिर हम उठकर टीवी देखने लगे और थोड़ी देर बाद मैं बालकनी में जाकर थोड़ी फ्रेश हवा खाने लगा। रात के समय में उस जगह अच्छी खासी हवा चल रही थी और मैं उस जंगल की ओर मुंह करके देखने लगा कि आखिर कौन होगा वो। क्या वो सच था कि तभी मैंने अपने मौसेरे भाई को उस जंगल के किनारे खड़े देखा। वो मेरी ओर नजर करके हंस रहा था और मुझसे इशारे में कह रहा था कि तुम भी यहाँ आओ। मैं चौंक गया कि अभी तो वो टीवी देख रहा था, फिर नीचे कैसे पहुंच गया। मैंने पीछे मुड़कर देखा, वहां वो नहीं था, तो मुझे लगा कि शायद ये नीचे चला गया है और मुझे भी नीचे बुला रहा है। वो अब मुझसे बोला कि अरे देख क्या रहा है, नीचे आ जा, थोड़ी सैर करते हैं।
मैंने सोचा चलो थोड़ा घूम ले, तो मैंने नीचे जाने के लिए दरवाजे तक गया कि तभी मैंने देखा कि मेरा भाई टॉयलेट करके बाहर आया है। यह देखकर मैं सकपका गया, मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मैं बस यही सोच रहा था कि अगर ये यहाँ है तो वहाँ नीचे कौन है। मैं उससे बोला कि तुम तो नीचे थे, इस बाथरूम में कब आए? वो बोला कि मैं तो यहीं था, मैं तो बाथरूम ही गया था, तुम क्या बोल रहे हो? मैं उससे बोला कि मैंने अभी अभी तुम्हें उस जंगल के किनारे देखा था और तुम तो मुझे बुला भी रहे थे। वो बोला, मजाक मत करो, तुम्हें क्या लगता है मैं डर जाऊँगा? मुझे पता है कि तुम मुझे डराने का प्रयास कर रहे हो, पर मैं नहीं डरने वाला। इतना कहकर वो टीवी देखने चला गया। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि ये मैंने अभी तक क्या देखा। उसी रात मैं जब सो रहा था तब किसी की मुझे पुकारने की आवाज़ फिर से आने लगी। वो जो भी था मुझसे कह रहा था कि मैं तुम्हारा कब से इंतज़ार कर रहा हूँ, तुम तो आए ही नहीं। देखो जल्दी आ जाओ, फिर हम दोनों साथ में इस जंगल में घूमेंगे। इस बार यह आवाज़ मेरे भाई जैसी नहीं थी, बल्कि किसी बूढ़े आदमी की थी, जो काफ़ी लंबी और ज़्यादा सिगरेट पीता होगा। रात भर मुझे उसकी आवाज़ें आने लगी और फिर जब सुबह मैंने सबको यह बात बताई तो सबने मुझसे कहा कि ऐसा होना यहाँ आम बात है, तुम उस ओर ध्यान मत दो और अपना काम करो और भूल कर भी उस जंगल की ओर मत जाना। उसके कुछ दिनों बाद भी मुझे उस जंगल की ओर से आवाज़ें आती रही, फिर वो आवाज़ें आना रुक गई। इस घटना के कुछ दिन बाद मेरे पापा मुझे लेने आ गए, क्योंकि मेरी गर्मी की छुट्टियाँ खत्म होने वाली थी। उस जंगल में रहने वाले को लोग छलावा कहते हैं और जो कोई भी उसके पीछे जाता है वो फिर कभी लौट कर नहीं आता। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी कहानी अच्छी लगी हो। ऐसे और भी कहानी सुनने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।